वनी शहर में 29 मई को एक युवती का अर्धनग्न अवस्था में शव मिला, जिससे इलाके में सनसनी फैल गई थी। लेकिन युवती कौन थी उसका पता अब पुलिस ने लगा लिया है। मृत युवती का नाम प्रिया देवानंद बागेश्वर उर्फ आरोही वानखेड़े है और खुलासा हुआ है कि उसके प्रेमी ने ही उसकी हत्या कर दी। लड़की का शव 29 मई को सोमवार वानी के कृष्णा अपार्टमेंट में बंद कमरे में मिला। शव की शिनाख्त बेहद शत-विशत अवस्था में पुलिस ने की है, लेकिन हत्या किसने की और क्यों की, इन सवालों का जवाब अब तक नहीं मिल पाया है। पुलिस जांच में जुटी हुई है।
वानी पुलिस अपनी डीबी टीम के साथ मामले की गहराई से जांच कर रही है और कई चौंकाने वाले तथ्य सामने आए हैं। पुलिस सूत्रों द्वारा दी गई जानकारी के मुताबिक मृतक लड़की का नाम प्रिया उर्फ आरोही वानखेड़े है। मूल रूप से वरोरा की रहने वाली प्रिया अपनी पढ़ाई के लिए वानी में एक कमरा किराए पर लेकर वहां रह रही थी। आरोपी विनोद रंगराव शितोले हिंगोली का रहने वाला है। आरोपी का अफेयर प्रिया वानखेड़े के साथ था। आरोपी विनोद मृतक प्रिया से फेसबुक पर मिला था। आगे की जान पहचान प्यार में बदल गई और प्रिया की कॉल डिटेल के मुताबिक आरोपी और प्रिया पिछले कई महीनों से एक दूसरे के संपर्क में थे और उनकी मुलाकातें भी बढ़ गई थी। पिछले कुछ समय में आरोपी और मृतका प्रिया लिव इन रिलेशनशिप में रह रहे थे। इसी दौरान आरोपी विनोद पिछले कुछ दिनों से प्रिया के चरित्र पर शक कर रहा था और विवाद कर रहा था। आरोपी विनोद शितोले, जो पेशे से ड्राइवर था, घर आने पर मृतक प्रिया देवानंद बागेश्वर उर्फ आरोही वानखेड़े से कई बार बहस करता था। घटना वाले दिन दोनों में तीखी नोकझोंक हुई थी। आरोपी विनोद ने गुस्से में आकर प्रिया की जमकर पिटाई कर दी। इसी दौरान प्रिया ने विरोध करना शुरू किया तो आरोपी ने गला दबाकर उसकी हत्या कर दी। प्रिया बागेश्वर की सीडीआर रिपोर्ट पर पड़ोसियों के बयान के आधार पर पुलिस ने आरोपी विनोद रंगराव शितोले को शिरोली जिले के हिंगोली से गिरफ्तार कर लिया है। पुलिस ने जैसे ही उसके स्केच दिखाए तो विनोद ने हत्या की बात कबूल कर ली। पुलिस ने विनोद को हिरासत में लिया है और उसके खिलाफ आईपीसी 302 धारा के तहत मामला दर्ज किया गया है। INBCN NEWS के लिए अखिलेश भारद्वाज के साथ अक्सा अंसारी की रिपोर्ट।